वहीं आस्या आग्राम में भाजपा युवा मोर्चा का प्रशिक्षन शिर्विर लगने ज़ा रहा है जसकी शुरुवाद प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्रुदेव सिंग करेंगे और शाम में डिप्टी सीम रिजेश पाठक भी नौजवान सारिकताओं को संबोधित मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य इस प्रसिक्षन वर्ग में आने का प्रोग्राम उनका बन रहा है और वहीं मुख्यमंत्री योगे आदित तेना समापन सत्रु को संबोधित करने वाले हैं साथी भाज्यूमों के राश्ट्री अध्यक्ष तेजस्वी सूरिया भी स तमापन कारीक्रम में शुर्कत करेंगे इस प्रदेश प्रसिक्षन वर्ग में बड़े नेता युवा मुर्चा की फदाधिकारियों के सामने आगे के कारीक्रमों का खाका खीचेंगे और मिशन दोहज़ार चौबीस को सफल बनाने का मूल मंत्रों देंगे और इसके रही है भारत्य जंता पाति के नेतामपूर और इधर बीज़पी मिशन दोहसार चौबेस के लिए पूरी तरीके से चुनावी मोड में आ चुकी है यूपी बीज़पी के साथ मोर्चों में से छे के प्रसिक्षन शिवर चल रहे हैं कारेकरताओं और नेताओं को मिशन और सरकार की कामों की जानकारी दी जारी है उन्हें नए लक्ष और नए मिशन के लिए तयार किया जारा है 2024 के रण को लेकर बीजेपी चुनावी मोड में है इसके लिए चुनाव से पहले ही सभी मोर्चे की तयारियां शुरू हो चुकी है इसी महिने में यूपी बीजेपी के 7 मोर्चों में से 6 के प्रशिक्षन वर्प का आयोजन हो रहा है किसान, यूवा, पिछा, महिला सहित, यूपी बीजेपी के 6 मोर्चे के निताओं और कारिकरताओं को मिशन 2024 के लिए तयार कर रही है इसके तहट पार्टी के विजन और सरकार के काम की जानकारी कारिकरताओं को दी जाएगी चित्रकोट में हुए प्रशिक्षन वर्प के बाद मेरट के हस्तिनापुर में किसान मोर्चा का प्रशिक्षन वर्प चल रहा है इधर आगरा में युवा मोर्चे का प्रशिक्षण कारकम चल रहा है कहीं न कहीं बीजेपी अब इस तैयारी में जुटी है कि 2024 से पहले कैसे मंडल, बू, जिला, हर जगा कारेकरताओं को ये बता दिया जाए कि 2024 के लिए क्या तैयारी करनी है कैसे 2024 के लोकसवा चुनाओं में उतरना है इसके लिए अभी से तैयारी शुरू हो गई है और इसलिए अब पार्टी के जो अलग-अलग मोर्चे है सभी जगहों पर जो ट्रेनिंग शेशन है वो हो रहा है क्या में मेहदी हसन के साथ अनुबर शुक्ला एबी पी गंगा लखना हूँ एबी पी गंगा खबर आपकी जबाँ आपकी